So once again दोस्तों, आप सभी का बहुत वेलकम है आपके अपने educational YouTube channel trade with AK पे। जी हाँ friend, trade with AK daily analysis लेकर आपके पास हर दिन सुबह मौजूद होता है ताकि आपको मार्केट की एक्टिविटीज के बारे में जानकारी हो पाए। और मैं ये भी मान के चलता हूं फ्रेंड कि ये वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए भी होती है ताकि मार्केट के हर एस्पेक्ट्स को आप भी समझ पाए। मैं कहीं गलत हूं तो आप मुझे करेक्ट करें, आप अगर कहीं गलत हैं फ्रेंड तो ये वीडियो आपको करेक्ट कर सकती है। और इसीलिए फ्रेंड ये पूरा daily analysis का जो वीडियो आप तक पहुंचाया जाता है इसे स्पॉन्सर करती है IP Institutionals Prop Fund company. जी हाँ दोस्तों, एक फंडेड अकाउंट कंपनी, एक Prop Fund कंपनी जिसका ये मानना है कि ट्रेडर डिसिप्लिन में अगर ट्रेड करेगा तो इस मार्केट में उसकी विनिंग एक्यूरेसी या उसका जो प्रो ट्रेडर बनने का ड्रीम है फ्रेंड वो डेफिनेटली पूरा हो सकता है। और मेरा भी यही कहना है फ्रेंड कि अगर वाकई आप इस मार्केट में एक डिसिप्लिन ट्रेडर बनना चाहते हैं तो आपको एटलीस्ट एक बार Prop Fund को जरूर ट्राई करना चाहिए। Whether you are financial capable और not friend, ये Prop Fund आपको डिसिप्लिन में ट्रेड करने की एक हैबिट लगाता है। और आप हमेशा से जानते हैं फ्रेंड कि man makes habit and habit makes man. तो अगर हम अच्छी आदतें लगाएंगे फ्रेंड तो ये हमारे फ्यूचर को बहुत अच्छा करियर बना सकती है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आज ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को मार्केट की एक्टिविटीज क्या होने वाली है। तो let's start from our economic calendar friend. आज ट्यूसडे है, ट्वेल्थ ऑफ नवंबर है। जैसे कि आप मेरे इकोनॉमिक कैलेंडर पे देख पा रहे हैं फ्रेंड, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से ट्वेल्व थर्टी पी एम यानी कि आज दोपहर के बारह तीस में ग्रेट ब्रिटेन पाउंड में क्लेमेंट काउंट चेंज की न्यूज आने वाली है फ्रेंड। तो आज जीबीपी में एक बड़ी खबर है, इसके अलावा आज पूरे दिन भर में कोई भी बड़ी खबर नहीं है। और अगर हम जीबीपी के क्लेमेंट काउंट चेंज की बात करें फ्रेंड तो यहाँ पे एस्टिमेटेड प्रोजेक्टेड किया गया है यानी कि फोरकास्ट किया है थर्टी पॉइंट फाइव के का। तो इसमें अगर data friend actual less than forecast is good for currency, तो एक्चुअल डाटा अगर फोरकास्ट से कम आता है फ्रेंड तो ये जीबीपी को स्ट्रॉन्ग करेगा, और अगर एक्चुअल डाटा फोरकास्ट से बड़ा आता है तो ये जीबीपी को नेगेटिव कर सकता है। तो देखते हैं फ्रेंड कि आज जीबीपी क्लेमेंट काउंट चेंज क्या पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। इसके लिए मैं आपको ले चलता हूं फ्रेंड ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स के इस प्रोजेक्टेड स्कोर के चार्ट पे। फ्रेंड ये वेबसाइट है ट्रेडिंग इकोनॉमी, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मेरे स्क्रीन पे ट्वेल्थ ऑफ नवंबर सेवन ए एम जो कि जीएमटी टाइम है फ्रेंड, यानी कि इंडियन टाइम के हिसाब से दोपहर को ट्वेल्व थर्टी पी एम में है। और आज यहाँ पे प्रोजेक्टेड है फ्रेंड, कंसेंसस है थर्टी पॉइंट फाइव के का, और ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स का फोरकास्ट कहता है कि ये ट्वेंटी पॉइंट जीरो के आने की प्रोबेबिलिटी है। यानी कि फ्रेंड फोरकास्ट से अगर डाटा कम आता है तो जीबीपी के पॉजिटिव होने के चांसेस दिखाई देते हैं। साथ ही साथ अगर मैं आपको fxstreet.com पे ले जाऊँ फ्रेंड, तो fxstreet.com पर भी आप अगर इस पेज को रीड करेंगे तो you can see it here कि आज ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को सेवन जीएमटी यानी कि सुबह सात बजे वर्ल्ड टाइम के हिसाब से और इंडियन टाइम के हिसाब से दोपहर को साढ़े बारह बजे खबर आने वाली है फ्रेंड। यहाँ पे कंसेंसस लगाया गया है यानी कि फोरकास्ट किया गया है थर्टी पॉइंट फाइव के का, और डेविएशन जो है फ्रेंड वो पॉजिटिव नजर आते हैं। इसका मतलब है आज जीबीपी के क्लेमेंट काउंट चेंज न्यूज में पॉजिटिव आने की प्रोबेबिलिटी बनती भी दिखाई दे रही है। इसके अलावा अगर हम न्यूज के कॉलम पे जाते हैं फ्रेंड, तो आज जो हॉटेस्ट न्यूज के कॉलम में आप देखोगे तो ऐसी कोई भी बड़ी खबर नहीं है जिसके ऊपर हमें थोड़ा सा भी आ, मतलब फोकस करने की आवश्यकता है। तो इसका मतलब है आज का जो पूरा दिन है फ्रेंड वो technical analysis के रूप में चल सकता है। और मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूँ कि अगर आपने फ्रेंड नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर से शुरू होने वाले SMC और ICT की बैच को अभी तक लॉगिन नहीं किया फ्रेंड, तो ये याद रखिएगा कि SMC ICT जो है वो मार्केट के लेटेस्ट कंसेप्ट है जिसके अंदर 22 फॉर्मूलाज आपको सिखाए जाते हैं और ये 22 डेज की online session trade भी देखिएगा फ्रेंड नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर से शुरू होने वाला है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे लिंक दे रखी है फ्रेंड, आप इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन इस लिंक को क्लिक करके ले सकते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी न्यूज है फ्रेंड कि आज ट्यूसडे है, सेवन पीएम में मैं आपके साथ लाइव ट्रेडिंग को लेकर आऊँगा फ्रेंड, जो हम वीकली ट्यूसडे और थर्सडे को लाइव ट्रेडिंग करते हैं इंडियन टाइम के हिसाब से सेवन पीएम में फ्रेंड। तो अगर आपने अभी तक Trade with AK का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है फ्रेंड, तो Android user and Apple user आप दोनों के लिए यहाँ पर लिंक दे रखी है। आज इस एप्लीकेशन को आज और अभी डाउनलोड करें और मेरे साथ every Tuesday and every Thursday seven PM live connect करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि twelfth of November dollar index का क्या सीन बन रहा है। जैसे मैंने कल जितने भी प्रेडिक्शंस बताए थे फ्रेंड, दस के दस प्रेडिक्शन मेरे सही थे और मार्केट ने वो सारे टारगेट्स को अचीव किया जिस टारगेट्स को हमने कल के वीडियो में बताया था। और आप देख भी पा रहे हैं फ्रेंड कि लगातार पिछले डेढ़ दो महीने से हम जो daily analysis आपको दे रहे हैं इसकी एक्यूरेसी ऑलमोस्ट 80 टू 90% जाती हुई नजर आ रही है फ्रेंड। और इसीलिए बहुत मेहनत की जाती है फ्रेंड। मार्केट अनसर्टन है, हंड्रेड परसेंट इस मार्केट में कुछ भी नहीं होता। तो मेरी एनालिसिस जो है फ्रेंड, मैं आपको Disclaimer देना चाहता हूं कि ये इन्वेस्टमेंट की एडवाइस नहीं है, आप इसे केवल रेफरेंस या एजुकेशन के लिए इस्तेमाल करें। ट्रेड लेना ये आपका अपना इंडिविजुअल डिसीजन हो सकता है। आज जो है फ्रेंड डॉलर इंडेक्स जो है वो आरएसआई के हिसाब से ओवर बॉट जोन शो कर रहा है, यानी कि डॉलर बहुत ज्यादा एग्रेशन में है फ्रेंड। और कल भी मैंने बताया था कि डॉलर के पॉजिटिव रहने के चांसेस हैं। आज भी मेरा यही कहना है फ्रेंड कि डॉलर अभी भी स्ट्रांग बना हुआ है और आज जो फर्स्ट हाफ है फ्रेंड इसमें डॉलर जो है वो आपको बुलिश जाता हुआ नजर आ जाएगा। डॉलर का ऊपर की तरफ 105.80 और 106.13 ये दो टारगेट्स हैं फ्रेंड जो आज डॉलर इंडेक्स ले सकता है। इसके बाद ये छोटा मोटा बियरिश करेक्शन कर सकता है, बट ओवरऑल जो डॉलर का ट्रेंड रहेगा फ्रेंड वो आज अप ट्रेंड में ही रहने के चांसेस हैं।
इसके बाद मैं आपको ले जाऊं फ्रेंड EURUSD में क्या होने वाला है, तो आप मेरे चार्ट पे जैसे देख पा रहे हैं कि फ्रेंड EURUSD मैंने कल भी बताया था बेयरिश रहेगा और आज भी मेरा यही कहना है कि ओवरऑल सिनेरियो EURUSD का बेयरिश ही रहने की प्रोबेबिलिटी है। बट हाँ, क्योंकि आरएसआई ओवरसोल्ड जोन में जा चुका है फ्रेंड और यहां से डाइवर्जेंस बनने के चांसेस नजर आते हैं। तो जैसे आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हो फ्रेंड, यहाँ पे डबल ऑर्डर ब्लॉक है और नीचे एक लिक्विडिटी ग्रैब एरिया है, साथ ही साथ पिवट का यहाँ पे सपोर्ट वन का लेवल आ रहा है फ्रेंड। तो जीबी EURUSD जो है फ्रेंड वो पहले इस ऑर्डर ब्लॉक पे आएगा, पिवट लेवल का जो सपोर्ट वन का लेवल है यहां तक भी आ सकता है फ्रेंड। और इसके बाद अगर इसने कोई बुलिश चेंज ऑफ कैरेक्टर दिखा दिया तो ऊपर की तरफ 1.0727 का टारगेट आपको मिल जाएगा। और अगर मार्केट थोड़ा सा और बियरिश एग्रेशन में रहा तो लिक्विडिटी ग्रैब एरिया है 1.0600 फ्रेंड, यहां से आपको चेंज ऑफ कैरेक्टर अगर मिलता है बुलिश डायरेक्शन में तो आप अप ट्रेंड की ट्रेड लगा सकते हैं। बट ओवरऑल जो सिनेरियो है EURUSD का वो आज डाउन ट्रेंड का ही सिनेरियो नजर आता है। अब देखते हैं फ्रेंड GBPUSD में क्या होगा। तो जैसा मैंने आपको बताया कि आज क्लेमेंट काउंट चेंज की न्यूज है और जिसमें प्रेडिक्शन है फ्रेंड कि जीबीपी के पॉजिटिव होने के चांसेस हैं। But according to technical analysis और कल का जो ट्रेंड अभी तक चला आ रहा है फ्रेंड वो बियरिश है। आरएसआई इसे बुलिश डाइवर्जेंस बता रहा है, यानी कि मार्केट के बुलिश जाने की प्रोबेबिलिटी है फ्रेंड। बट यहाँ पे आप एक ट्रेंड लाइन को देख पा रहे हैं, एक ट्रेंड लाइन है फ्रेंड, साथ ही साथ नीचे लिक्विडिटी ग्रैब एरिया है, ऑर्डर ब्लॉक का जोन है। तो मेरा मानना है कि फर्स्ट हाफ में आपको जीबीपी बियरिश ही रहेगा फ्रेंड। और नीचे ऑप्टिमल ट्रेडिंग, नीचे जो पिवट का सपोर्ट वन लेवल है इसके नीचे लिक्विडिटी ग्रैब एरिया है या इसके ऊपर जो लिक्विडिटी ग्रैब एरिया फ्रेंड, ये एंटायर जोन बनता है, यानी कि ये वो जोन है फ्रेंड जहां से जीबीपी के अंदर अगर आपको चेंज ऑफ कैरेक्टर मिलता है तो आप इसमें एक अच्छी बाई की एंट्री ले सकते हैं। बट अगर आपको यहाँ पे चौक नहीं मिलता है फ्रेंड तो जीबीपी के बेयरिश जाने की संभावना अभी भी बनी है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया फ्रेंड कि क्लेमेंट काउंट चेंज के न्यूज में जीबीपी अगर पॉजिटिव होती है तो मच मोर चांसेस है कि ये वीडियो रिकॉर्डिंग करने के तीन घंटे के बाद जीबीपी आपको बुलिश जाते हुए मिल जाएगी। अब चलते हैं फ्रेंड कि USDJPY में क्या होने वाला है। तो मैं आपको याद दिला दूं फ्रेंड, कल भी मैंने बताया था कि USDJPY bullish रहेगा। आज मेरा प्रेडिक्शन कहता है कि USDJPY में बेयरिश होने के चांसेस सबसे ज्यादा हैं। और जहां पे इस वक्त मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं फ्रेंड, यहां से इसके बियरिश जाने की प्रोबेबिलिटी बनती है क्योंकि ये एक बियरिश ऑर्डर ब्लॉक है, ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री है, प्लस आरएसआई ने यहाँ पे बियरिश डाइवर्जेंस भी बना रखा है फ्रेंड। यहाँ पे मैंने कंफर्मेशन लाइन ड्रॉ की है, अगर मार्केट ने ये कंफर्मेशन लाइन को ब्रेकआउट दे दिया नीचे की तरफ फ्रेंड, तब तो इसका पिवट लेवल जो है इसका टारगेट वन होगा फ्रेंड, ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री जो है इसका टारगेट बन सकता है। बट अगर फर्स्ट हाफ में USDJPY ने कंफर्मेशन लाइन को ब्रेकआउट नहीं दिया फ्रेंड और यहां से बुलिश करेक्शन कर लिया तो ऊपर की तरफ फिर से order block and optimal trading entry and liquidity grab area यानी कि इंड्यूसमेंट लेवल रखा है फ्रेंड। यहां से भी आपको USDJPY में एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल जाएगी। और मेरा मानना है फ्रेंड कि आज USDJPY 85 से लेकर 152.70 के बीच में टारगेट लेता हुआ सेलिंग साइड का आपको मिल जाएगा। मैं आपको याद दिला दूं फ्रेंड कि लोनावाला के अंदर फिफ्टींथ और सिक्सटींथ ऑफ November को गोल्ड ट्रेडिंग से रिलेटेड वन नाइट टू डे का रेसिडेंशियल इवेंट रखा गया फ्रेंड। और अगर अभी तक आपने इस इवेंट के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्शन नहीं किए फ्रेंड, तो इसी यूट्यूब वीडियो के नीचे मैंने लोनावाला नाम की एक लिंक दे रखी है फ्रेंड, आप उस लिंक पे जाके अपने आप को रजिस्टर्ड करें, हमारी टीम कॉल करके इसके बारे में आपको और भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी। सो, अब देखते हैं फ्रेंड कि गोल्ड में क्या होने वाला है। तो जैसे कल भी मैंने आपको गोल्ड बताया था फ्रेंड कि वो बेयरिश ही रहेगा, और आज भी मेरा यही कहना है फ्रेंड कि गोल्ड में कोई बहुत बड़ी उछाल देखने को शायद नहीं मिलेगी। तो गोल्ड जैसा मैं यहाँ पे प्रेडिक्ट कर पा रहा हूँ फ्रेंड, ये बहुत ज्यादा बेयरिश है और मेरा मानना है फ्रेंड कि फर्स्ट हाफ भी गोल्ड का बेयरिश ही रहेगा। 2604 का जो लेवल है ये आज गोल्ड आपको लेता हुआ जरूर मिल जाएगा फ्रेंड। और अगर बियरिश अग्रेशन कंटिन्यू रहा तो सपोर्ट टू का जो लेवल है 2586 का जो लेवल है फ्रेंड, ये आज आपको गोल्ड में मिल जाएगा। बट जीबीपी की वजह से अगर फंडामेंटली मार्केट का सिनेरियो थोड़ा बहुत भी बदलता है फ्रेंड, तो गोल्ड अगर बुलिश करेक्शन करेगा तो ऊपर सपोर्ट वन और बियरिश फेयर वैल्यू गैप का कॉन्सिक्वेंट एनक्रोचमेंट लेवल है फ्रेंड, जो कि 2635 से लेकर 2643 के बीच में दिखता है फ्रेंड। तो यहां से अगर मार्केट फर्स्ट हाफ में बुलिश करेक्शन करता है और चेंज ऑफ कैरेक्टर देता है तो आपको यहां से एक सेलिंग की एंट्री मिल जाएगी। अदरवाइज मार्केट अभी जहां पे स्टैंड कर रहा है फ्रेंड, यहां से भी सेलिंग की एंट्री आपको मिल सकती है। तो ओवरऑल जो गोल्ड का आज का सिनेरियो है फ्रेंड वो बियरिश है और गोल्ड आज भी सेलिंग में ही रहेगा। अब हम चलते हैं कि सिल्वर में क्या होने वाला है फ्रेंड। तो जैसे आप मेरे चार्ट पे देख पा रहे हो, गोल्ड की तरह ही सिल्वर के अंदर भी सेलिंग प्रेशर फील किया जा रहा है। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन आप देख रहे हो फ्रेंड, ये डॉटेड लाइन जो है जिसे मार्केट मल्टीपल टाइम रिस्पेक्ट कर चुका है। तो अगर सिल्वर फर्स्ट हाफ में बुलिश करेक्शन करता है फ्रेंड, तो यहाँ पे देखिए फिबोनाची का लेवल है 50 और 61.8% का लेवल है, यहीं पे ट्रेंड लाइन भी आ रही है फ्रेंड, और यहीं पे consequent encroachment level plus bearish fair value gap आ रहा है। तो ये वो जोन है फ्रेंड जहां से मेरा मानना है कि सिल्वर इस जोन से आपको सेलिंग की एंट्री दे सकता है। बट चांसेस रेयर है फ्रेंड, सिल्वर अभी जहां पे स्टैंड कर रहा है, अगर ये यहीं से सेलिंग में चले जाता है तो फिर नीचे की तरफ इसके जो टारगेट है वो है 30.419 का फ्रेंड, और इससे भी नीचे टारगेट है 30.115 का टारगेट आपको सिल्वर में मिल जाएगा। तो ओवरऑल सिल्वर का जो सिनेरियो रहेगा फ्रेंड वो आज सेलिंग का ही सिनेरियो बनने के चांसेस हैं। मैंने कल बताया था फ्रेंड कि बीटीसी अपने ऑल टाइम हाई को लेगी, मैंने कल 83,000 का टारगेट बताया था, लेकिन मुझे नहीं पता था फ्रेंड ये 89,000 के टारगेट को भी यहां पे क्रॉस कर देगी। आज अगर आप आरएसआई को देखें फ्रेंड तो आरएसआई ओवरबॉट जोन में है और मार्केट का जो सेंटीमेंट है फ्रेंड वो सेंटीमेंट अभी भी बुलिश ही नजर आ रहा है। तो मेरा मानना है फ्रेंड कि यहां से प्रोबेबिलिटी है कि आज मार्केट ऑल टाइम हाई को ब्रेक नहीं करेगा और बीटीसी को आज छोटा मोटा करेक्शन करने की जरूरत पड़ सकती है। तो मैं यहाँ पे ये प्रेडिक्शन लेके चल रहा हूं फ्रेंड कि बीटीसी जो है वो फर्स्ट हाफ में आपको बियरिश नजर आएगी। और अगर मैं गलत नहीं हूँ फ्रेंड तो जहाँ पे ये फेयर वैल्यू गैप आप देख रहे हो, यहाँ से इंड्यूसमेंट लेवल इसका फर्स्ट टारगेट होगा। इसके नीचे पिवट का रेसिस्टेंस वन का जो लेवल है फ्रेंड, ये इसका सेकंड टारगेट हो सकता है। और यहाँ पे एक फेयर वैल्यू गैप प्लस यहाँ पे फिबोनाची का लेवल आ रहा है फ्रेंड, यहाँ से बीटीसी आपको फिर से एक बार बुलिश करेक्शन लेती हुई दिखाई देगी। और 89,625 का जो हाई है फ्रेंड, ये आज आपको फर्स्ट हाफ बियरिश और सेकेंड हाफ बुलिश बनता हुआ नजर आएगा। अगर बीटीसी ने इतना डीप करेक्शन नहीं लिया फ्रेंड, तो ये फर्स्ट हाफ में अगर अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करती है तो यहाँ पे रेसिस्टेंस टू के लेवल तक ये जाएगी, उसके बाद आपको ये डाउन ट्रेंड में जाते हुए दिखाई दे सकती है। तो मेरा मानना है फ्रेंड, बीटीसी जो है वो फर्स्ट हाफ में बेरिश और सेकेंड हाफ में बुलिश होता हुआ बन सकता है। अब हम चलते हैं फ्रेंड ये देखने के लिए कि USOIL में क्या होगा। और कल भी मैंने आपको USOIL के जो दोनों टारगेट बताए थे फ्रेंड, USOIL ने वो दोनों टारगेट को हिट किया था। आज मेरा मानना है कि USOIL साइडवेज कम बियरिश हो सकता है, यानी कि इसके अंदर सेलिंग या बाइंग की बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी नहीं है फ्रेंड। आरएसआई इस वक्त ओवरसोल्ड जोन में है, आरएसआई इसको बुलिश डाइवर्जेंस बना रहा है फ्रेंड। साथ ही साथ यहाँ पे आप S2 का लेवल जो देख रहे हो, ये पिवट का सपोर्ट टू का लेवल है, जिसके नीचे कैंडल की क्लोजिंग ऑलरेडी हो चुकी है फ्रेंड। और इसलिए मुझे लगता है कि USOIL में आज जो फर्स्ट टर्म रहेगा, यानी कि इसका जो फर्स्ट हाफ रहेगा फ्रेंड, वो बियरिश रहेगा। यहाँ पे एक इंड्यूसमेंट लेवल है, बुलिश ऑर्डर ब्लॉक है, इस लेवल तक आपको USOIL डाउन ट्रेंड में जाता हुआ मिलेगा। इसके बाद ये छोटा मोटा करेक्शन कर सकता है बुलिश डायरेक्शन में, बट ओवरऑल जो सिनेरियो रहेगा फ्रेंड वो बियरिश ही सिनेरियो रहने के चांसेस हैं। तो मेरा मानना है फ्रेंड कि USOIL आज बियरिश ही रहेगा और ये साइडवेज होने की प्रोबेबिलिटी भी इसके अंदर दिखाई दे सकती है। मैं आपको एक बार फिर से बता दूँ फ्रेंड कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट जरूर कर दें। अब देखते हैं फ्रेंड कि एमसीएक्स गोल्ड फ्यूचर्स में क्या होने वाला है। तो देखिए यहाँ पे गोल्ड ने आज गैप अप ओपनिंग की है फ्रेंड। ये gap up opening world level के हिसाब से की गई है, इसीलिए मेरा मानना है फ्रेंड कि गोल्ड फ्यूचर जो है वो फर्स्ट हाफ में माइट भी बुलिश होने के चांसेस हैं, बट ये बहुत ज्यादा बुलिश नहीं होगा फ्रेंड, क्योंकि यहाँ पे एक बेरिश फेयर वैल्यू गैप है, सपोर्ट वन का लेवल है पिवेट का, कॉन्सिक्वेंट एनक्रोचमेंट लेवल है फ्रेंड। यहाँ से आपको एक चेंज ऑफ कैरेक्टर या फिर max to max trend line से आपको चेंज ऑफ कैरेक्टर बनता हुआ मिलेगा। और अगर यहाँ से चेंज ऑफ कैरेक्टर मिलता है फ्रेंड, तो आज एमसीएक्स फ्यूचर्स गोल्ड में आपको सेलिंग की एक अच्छी एंट्री मिल सकती है फ्रेंड। ये सेलिंग की एंट्री माइट भी पॉसिबल है, 76,143 से आपको मिलेगी और इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा फ्रेंड वो 75,038 का फर्स्ट टारगेट हो सकता है। अगर बियरिश एग्रेशन कंटिन्यू रहा फ्रेंड तो सेकंड टारगेट आपको 74,771 पे भी मिल जाएगा।
इसके बाद हम थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे फ्रेंड और Silver फ्यूचर्स को देखेंगे तो Silver में भी मेरा यही कहना है फ्रेंड, ओवरऑल Silver का सिनेरियो आज भी बेयरिश रहेगा। ये छोटा मोटा बुलिश करेक्शन कर सकता है फ्रेंड, क्योंकि यहाँ पे fair value gap, CE level और ट्रेंड लाइन है जहाँ से एक चेंज ऑफ कैरेक्टर मिलेगा और नीचे की तरफ आपके जो टारगेट है फ्रेंड 88,150 से लेकर 86,885 का सेलिंग का प्रोबेबिलिटी Silver में भी दिखाई दे सकता है। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड कि ये video आपके लिए यूज, यूजफुल रहेगी, फ्रूटफुल रहेगी। comment करके जरूर बताएं फ्रेंड कि कैसे ये video आपको हेल्प कर पा रही है, और अगर आपने इसे अभी तक अपने कम्युनिटी में स्प्रेड नहीं किया फ्रेंड तो प्लीज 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 अपने मैक्सिमम लोगों तक इस video को जरूर शेयर करें, लाइक बटन को हिट करें फ्रेंड और अप्रिशिएट करें, क्योंकि आपके जो मोटिवेशन होते हैं फ्रेंड वही हमें यहाँ पे प्रेरित करते हैं कि हम आप तक रोज इस दो से ढाई घंटे की मेहनत को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सिर्फ एजुकेशन के लिए लेकर आते हैं फ्रेंड। तो उम्मीद करता हूं आपने लोनावाला इवेंट की इंक्वायरी कर ली होगी फ्रेंड, आपने इंस्टीट्यूशनल Prop Fund के बारे में भी इंक्वायरी कर ली होगी और आपने नाइनटीन्थ ऑफ November से SMC की जो बैच शुरू होने वाली है इसकी भी इंक्वायरी कर ली होगी। और आज ट्यूसडे फ्रेंड आपने एंड्रॉइड फोन और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया होगा, जिसमें आज शाम को सात बजे मैं आपके साथ लाइव कनेक्ट होने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड आज के video को यहीं तक रखते हैं। कल थर्टीन्थ ऑफ November वेडनेसडे को क्या होगा इसके साथ मैं कल सुबह आपको दोबारा मिलूंगा। तब तक अपना पूरा ख्याल रखें, अच्छी ट्रेड करें और पैसा बनाना आपका हक है friend. Thank you so much.